हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are good. Himachal Pradesh current affairs का थर्ड पार्ट आ चुका है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कि हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट बनाएगी आउटडोर जिम, ठीक है, कहाँ बनाएगी? पब्लिक प्लेसेस पर बनाएगी, जैसे कि पार्क हो गए। ये जो है वो आउटडोर जिम जो है वो फिट इंडिया मूवमेंट को बल देंगे। सबसे पहले कहाँ पे बनाए जा रहे हैं? धर्मशाला, जो कि कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, और शायद जल्दी ही दूसरी डिस्ट्रिक्ट में भी बनाए जाएंगे। हिमाचल प्रदेश में लवी मेला मनाया जाता है, ठीक है, और इंट वो कौन सा मेला है? इंटरनेशनल मेला है। 2019 में जो है वो किस प्लेस पर जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया, कहाँ मनाया गया? तो ये मनाया गया रामपुर, जो कि शिमला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। और ये किसने जो है वो इसका इनॉग्रेट किया, किसने जो है वो इसका उद्घाटन किया? तो हमारे जो गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय ने जो है वो इसका उद्घाटन किया। ये जो मेला चला वो चार दिन चला, ठीक है, चार दिन चला। रामपुर टाउन जो है वो शिमला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और ये जो है वो 400 साल पहले से मनाया जाता है। तो 400 साल पहले चलते हैं। 400 साल पहले जो राजा हुआ करते थे वो थे राजा केहरी सिंह, ठीक है, रामपुर के राजा हुआ करते थे केहरी सिंह। और इन्होंने जो है वो उस टाइम जो है वो एक ट्रीटी साइन की थी। ट्रीटी साइन की थी ट्रेड के लिए, ट्रेड को प्रमोट करने के लिए, किसके साथ? तिब्बत के साथ, ठीक है, तिब्बत के साथ एक ट्रीटी साइन की थी। तो इसी जो है वो ट्रीटी की खुशी में जो है वो ये लवी मेला मनाया जाता है, ठीक है। तो रामपुर जो है वो 120 किलोमीटर है शिमला से, और वहाँ उस टाइम से, उस टाइम जो है वो अफ़गानिस्तान, तिब्बत और लद्दाख में जो है वो ट्रेड चलता था, जिसे सिल्क रूट भी कहा जाता है। हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने ऑर्गेनाइज की rising Himachal global investor meet. Himachal Pradesh में जो है वो हिमाचल ग्लोबल इन्वेस्टर मीट हुई, कहाँ पर हुई? ठीक है, कहाँ पर हुई? धर्मशाला में हुई, जो कि अगेन कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। ग्लोबल इन्वेस्टर मीट का क्या मतलब होता है? ग्लोबल इन्वेस्टर मीट का मतलब होता है यहाँ पे जो है वो बड़ी बड़ी कंपनी आती है तो वो बताती है कि हमने कितना जो है वो इन्वेस्ट करना है, कितने पैसे इन्वेस्ट करने हैं हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। और ये कब किस डेट को जो है वो हुई? सेवन एट नवंबर को हुई, ठीक है। इंपॉर्टेंट ये है, यहाँ पे पूछा जाएगा कि बॉलीवुड एक्ट्रेस कौन थी जो कि इसकी ब्रांड एम्बेसडर थी, तो कौन थी? यमी गौतम, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में जो है वो टू थाउजेंड two hundred nine panchayat को जो है वो नेचुरल फ़ार्मिंग के अंडर लाया जाएगा। तो किस स्कीम के अंडर जो है वो लाया जाएगा? तो प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना के अंडर इनको लाया जाएगा। इसमें क्या होगा? इसमें जो है वो 2209 पंचायत जो है वो इसमें नेचुरल फ़ार्मिंग की खेती करेगी, ठीक है, नेचुरल फ़ार्मिंग फ़ार्मिंग की खेती करेगी। इसमें लगभग fifty thousand farmer, fifty five fifty thousand पचास हज़ार फार्मर जो है वो इस स्कीम के अंडर काम करेंगे, मतलब कि नेचुरल फ़ार्मिंग करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए जो है वो ट्रेनिंग सेशन भी लगवाए जाएँगे। स्कीम प्रोवाइड 75 सब्सिडी, इसके लिए जो वो नेचुरल फ़ार्मिंग की इनपुट के लिए जो भी ड्रम चाहिए होते हैं, ठीक है, अगर आपने वो ड्रम खरीदने हैं तो इसके लिए जो है वो सरकार 75 सब्सिडी जो है वो देगी, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के सीएम जयराम ठाकुर ने जो है वो उद्घाटन किया सर्किट हाउस शिमला में, सर्किट हाउस का शिमला में, ठीक है। इसमें जो है वो इसकी कंस्ट्रक्शन के लिए जो 55.19 करोड़ जो है वो एक्सपेक्टेड किए गए हैं, ठीक है। ये जो है वो टूरिज्म को बढ़ावा देगा। हिमाचल प्रदेश के नए चीफ जस्टिस बने हैं लिंगप्पा नारायण स्वामी। हिमाचल प्रदेश ने जो है वो एक योजना बनाई है, ठीक है, जिसमें कि हाफ वे होम बनाए जाएँगे, हाफ वे होम बनाए जाएँगे मेंटली क्योर्ड पर्सन के लिए। अब देखिए जो मेंटली क्योर्ड पर्सन का मतलब है जो जो आदमी जो है वो मेंटली डिस्टर्ब था पहले, मेंटली मतलब कि मेंटल था पहले, ठीक है, पागल था, वो ठीक हो चुका है मान लो, ठीक है, ठीक हो चुका है, मेंटली क्योर्ड हो चुका है। तो क्या होता है कि समाज जो है वो उन्हें एक्सेप्ट नहीं करता है, बोलते हैं कि अभी भी वैसा ही है, कुछ भी कर सकता है, तो समाज जो है वो उन्हें एक्सेप्ट नहीं करता है कई बार, तो उनके लिए हाफ वे होम मनाए जाएँगे, ठीक है। उनको जो है वो सारी फैसिलिटी वहाँ पे दी जाएगी, जॉब भी मिलेगी उनको, ठीक है, हेल्दी एनवायरनमेंट में रखा जाएगा उनको। हिमाचल प्रदेश ने जो है वो एक कैंपेन की योजना बनाई है, एक कैंपेन चलाएगी, horn not okay, horn not okay, ठीक है। तो ये बड़े बड़े जो है वो शहर में चलाया जाएगा, जैसे कि पहाड़ी इलाकों में ऊपर ऊपर, ठीक है। इसमें बताया जाएगा कि हॉर्न बजाने से जो है वो कितना नॉइस पॉल्यूशन होता है, मतलब नॉइस पॉल्यूशन होता है, इसके लिए लोगों को जागरूक किया जाएगा। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर सीएम जयराम ठाकुर ने लॉन्च किया है प्रगति रथ। किस बैंक के साथ मिलकर जो है वो लॉन्च किया है? तो एक ही है H D F C bank के साथ। इसमें क्या करेगा H D F C bank?
इसमें क्या किया जाएगा कि एक रथ जाएगा, वो जाएगा गांव-गांव में, ठीक है, गांव-गांव में जाएगा और लोगों को जो है वो डिजिटल लिटरेट करेगा, डिजिटली लिटरेट करेगा, ठीक है। इसमें जो है वो लोगों को बताया जाएगा ऑनलाइन जो है वो आप कैसे जो है वो लेन देन कर सकेंगे, डिजिटली साक्षर बनाएगा। एक हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया है नया, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प ने लॉन्च किया है, तो कौन सा नंबर जो है लॉन्च किया है, ग्यारह सौ, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसमें जो है वो लोगों की समस्याओं को सुना जाएगा, लोगों की समस्याओं को सुना जाएगा। ये जो है वो हफ्ते में सिक्स डे काम करेगा ये नंबर, ठीक है, सुबह सात बजे से शाम के दस बजे तक ये नंबर काम करेगा। इंडियन आर्मी की जो टीम है उन्होंने जो है वो सक्सेसफुली माउंट लियो पारगिल पर चढ़ाई कर ली है। माउंट लियो पारगिल, ये पूछ रहा है कि कौन सी हाईएस्ट पीक है हिमाचल की, कौन सी हाईएस्ट पीक है हिमाचल की। आपको बताया सबसे हाईएस्ट पीक है सीला, ठीक है। तो ये कौन सी है, लियो माउंट लियो पारगिल, तो यह है थर्ड, ये है third highest peak of Himachal Pradesh. इसमें क्या किया उन्होंने, लियो पारगिल की जो ऊंचाई है वो है six seven seven three metre, ठीक है। तो ये कब की, ट्वेंटी अगस्त टू थाउजेंड नाइनटीन में, ठीक है। बहुत मौसम जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब होने पर भी जो है उन्होंने वहाँ पे जो है वो नेशनल फ्लैग को लहराया, ठीक है, फहराया मतलब। और ये थर्ड हाईएस्ट पीक है हिमाचल प्रदेश की, ये किस रेंज में आती है, तो ये आती है जास्कर रेंज में। हिमाचल प्रदेश के जो गवर्नर बने हैं वो बने हैं बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है, ये आपको पता है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तो पढ़ते रहिए, खुश रहिए, गॉड ब्लेस यू ऑल.